क्या आप भी अपने unwanted hair से परिशान हैं आपके facial hair बहुत जादा हो गए हैं और face पे बिल्कुल भी glow नहीं आ रहा है तो friends बिल्कुल भी tension नह ले आज मैं आपके साथ acid DIY लेकर आई हैं जो आपके facial hair remove करेगा और आपके face पे जितना भी काला पनाया है दाग धपे हैं उनको easily remove करे तो बने रहीएगा मेरी वीडियो में Hello friends कैसे आप सब लोग आई होप आप लोग बत अच्छे होंगे स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल skincare पर आज मैं आपके साथ acid DIY शेड करूंगे जो आपकी skin को light and brighten करेगा साथ इसाथ आपकी face पे बहुत ही अच्छा से glow लेकर आएगा और की skin एकदम smooth plumpy doing सी हो जाएगी तो चलिए जादा ना बात करके remedy स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने milk ले लिया है आप देख सकते हैं आपके पस जो भी milk available आप ले सकते हैं आप सोच रहे होंगे मैंने कप में milk क्यों लिया है और इस कम में क्या करूंगी और साथ में चीनी माई यानि की दूद और चीनी को देखकर कि आपको यही लग रहा हो कि मैं आज क्या चाय बनाने वाली हो चाय से कोई remedy बनाऊंगी तो नहीं फ्रेंट में दूद और चीनी से ऐसा DIY face pack बनाऊंगी जो आपकी skin को light and brighten करेगा और आपकी facial hair को भी easily remove करेगा तो आप देख सकते ह दinyl रिख सकते हैं या मैं सबसे पहले मैंने आदा कप्से स्अधा दूद लिया है और इसको एक पैन मैं अच्छे से बॉयल नूँगी और सात हमें जब तक पकाना है तब तक कि इसकी पॉंटिटी जो है बहुत कमना हो जाए अच्छे से थीकनेस मिल्क में ना आ जाए तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बॉइल हो रहा है आप देख सकते हैं साइट से जल भी गया है तो मैंने इसका दूद जो है सारा अच्छे से गरम कर लिया है और आप इसकी कॉंटिटी देख सकते हैं फ्रेंट्स उसी कब में मैंने कितना दूद लिया था और कितना यह बचा है तो फ्रेंट्स में इसमें एड करने वाली हूँ आपको दुद्ध को बिल्कुल थंडा नहीं करो आ आपको इए Dip आपको एक साथ, पूरा जो है। बेसन जो है पूरा mix नहीं करेंगे आपको थोड़ा थोड़ा बेसन इसमें add करना है पहले एक चमच फिर हाफ चमच इसी तरीके से आप इसको इतने smooth सा paste बना लेंगे उसके according आप 102 चमच इसमें डाल सकते हैं आप देख सकते हैं मैंने इसमें ड्रिरट चमच बेसन I èd किया है और में अच्छे से इसको mix करणा है आप को इसे बहुत अच्छे से mix करना है देख सकते हैं कितने ज्यादा लम म्यंकि यहलं से मिक्स करूंगे ताकि इसके सारे जब तक इसकी पेस्ट सी बनके तयार ना हो जाए और आप इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी लंप्स ना रहें अगर आपके करें पर नैज सकते हैं और इसकी हो जाएह एक करेंगे तो आयार भी तो कोफी पावडर मारे इसकी हुए ना बाकिम्राण काता है और साथे साथ हमारे face पे इतना अच्छा वर्थ करेगी ना friends बहुत ही अच्छा तो आप देख सकते हैं आपको coffee का powder इसमें add करके इस अच्छे से mix कर लेना है ताकि जो हमारा paste है उसका color भी change हो जाए और coffee इसमें अच्छे से mix हो जाए friends यह जो pack है कोई भी लगा सकता है बच्चे बड़े और बुड़े सब इसको लगा सकते हैं जिसको facial hair की problem है girls हो या boys हो जिसको भी facial hair की problem है तो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं friends boys जो होते हैं उनकी जो facial hair होते हैं बहुत जादा ठीक होते हैं तो मुझे नहीं लगता कि यह उनके में work करेगा तो girls के लिए बहुत ही अच्छा है आप girls पे इतने thick hair नहीं होते हैं face वगरा पे पतले ही hair होते हैं तो easily यह remove हो जाएंगे तो आप देख सकते हैं friends अब मैं आपको इसे apply करके बता रही हूँ friends मैं आपको अपने hand पर ही apply करके बता रही है क्योंकि सारी remedies मैं आपको hand पर ही apply करके बताती हूँ तो आप देख सकते हैं इसी तरीके सा आप अपने face पे neck पे apply कर सकते हैं यह कीन माने फ्रन्स इसका रिजल बहुत आज़िए क्योंकि में इसको अपने हें ग्री अप प्रेस पे मैं आपने आपको ब्लैक करें कि और ऑफ देखुता यहाँ रिख आ कितने अच्छे से मैं इसको लगाया है और फ्ररन्स लगाने के बाद आपको इसे 3-4 मिट अच्छे से रब करके मसाज करनी है सर्कुलर मोशन में आप रब करेंगे तो आपके फेस पे बहुत ही अच्छा ग्रो लेकर आएगा क्योंकि रब करने से मसाज करने से हमारे फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है तो आप देख सकते हैं 10-15 मिनट में ये ड्राय हो जाएगा ड्राय होने के बाद अपर डायरेक्शन में इसको रब करते वे मैं इसको रिमूव करेंगी तो आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैं इसको रिमूव कर रही हूँ आपको भी इसी तरीके से अपने face पे रब करते वे रिमूब करना है तो फ्रंस हो सकता है आप जैसे अगर इसको रब करें तो यह निकलते वक्त आपकी skin थोड़ी red कर सकता है कि उपर सिफ फ्रेंट्स कोई भी नुकसान नहीं होगा थोड़ा सा रब करने के वज़े से आपको redness हो सकती है तो बिल्कुल भी टेंशन ना ले और अच्छे से इसको हलके हाट से ही रब करके रिमूब करें जागजा हाट हाट से ना करें तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मैंने इसको अपने हैंड पे सच्छे से रिमूब कर लिया है यह बहुत ज्यादा चिप चिपा हो रहा है तो तो मैं इसको बटाऊंगे कि ऐसी चीज लगाऊंगी जिससे आपके जो हैर रूट्स है वो निकलना बंद ही हो जाएं कितना अच पानी में भीगो के आप अपने फेशे लिया जहां से रिमूब किये हैं आप महां पर इसको लगा करके अच्छे से रफ कर सकते हैं अगर आप इसको रफ नहीं करेंगे तो इसका पाउडर बना करके इसमें कोकॉनट ऑईल बग दाल करके या फिर पानी में इसको ऐसे ही डा करके इसका पानी भी आप लगा सकते हैं इतना ही अच्छा यह वर्प करेगा तो फ्रेंट्स मैंने उसको लगा करके दस्टनों छोड़ दिया था उसके बाद अपने हैंड पे अच्छे से मॉस्टराइज कर लिया था मॉस्टराइज करना बहुत ज़रूरी है यह हमारी स्किन पर बहुत अच्छा हाइडरेट करता है अब मैं आपको बताती को कैसे आपको अप्लाइ करना है कब अप्लाइ करना है तो फ्रेंट्स आप इसे वीक में टू टाइम अप्लाइ कर सकते हैं पर फ्रेंट्स फिट करी जो मैंने अपने हैंड पे लगाई थी उसको आप डेली की इस्तेमाल कर सकते हैं इससे हमारे फेशेल है और नेच्रली खतम होना स्टार्ट हो जाएंगे हमाई ओपन पोर्स की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो फ्रेंट्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगे आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को इस वीडियो में बाई बाई